गुमला के एडीजे वन दुर्गेश चंद्र अवस्थी को अदालत ने डायन बिसाही में दो महिलाओं की भरनो थाना क्षेत्र में सामूहिक हत्या किए जाने के मामले पर सुनवाई करते हुए 19 महिलाओं को दोषी करार देते हुए आजीवन कारावास की सजा और पच्चीस हजार रुपये का जुर्माना लगाया है। जुर्माना की राशि नहीं देने पर अतिरिक्त दो साल की सजा भुगतनी पड़ सकती है। इसमें सरकारी पक्ष की ओर से अपर लोक अभियोजक मोहम्मद जावेद हुसैन ने पैरवी की थी। बता दें कि घटना गुमला के करंज थाना क्षेत्र करौंदाजोर टुकटोली गांव में 9 वर्ष पहले 11 जून 2013 को हुआ था, जहां डायन बिसाही के आरोप में दो महिलाओं की ब्रिजेनिया इंदवार और इग्नेशिया इंदवार की हत्या सामूहिक रूप से कर दी गई थी, जिसको लेकर कोर्ट ने 19 आरोपी को दोषी करार देते हुए आजीवन कारावास की सजा सुनाई है।